यानि कि बुद्वार नो जदो पाकिस्तान विच करीब सतर सालां तो बास सिक्कॉम दे जज़बातां दा ख्याल रखते हुए श्रीकरतार पुर साहिब लांगे दा नीपत रख्या गया इस जुरान पाकिस्तान दे प्रदान मंतरी मिरान खान ने अपने दोस्त थे पंजाम दे काबिनेट मंतरी नव जो सिंग सिदू दे हक विच नितरे और आ किया कि जदो पिछली वार सिदू पाकिस्तान तो वापस गए ता पारत विच बड़े सवाल चुके गए वो केड़ा कोई जुर्म कर रहे सां जेकर जंग नहीं करनी ता दोस्ती तुलावा होर केड़ा रा बचदा है पारत पाकिस्तान दे रिष्टियानों सुधार ले किते सिद्धू दे वजीर आजम बनन तक दा इंतिजार ना करना पवे मैं जँर पारत गया मैंनु बहुत प्यार मिलया ता मैंनु लगया कि दोवा मुलका विचाले दोस्ती हूनी चाही दिया पाकिसान दे प्रदार मंतिर मुरान खान ने कहा कि सादा एक मुद्दा है कश्मीर केसी चांद उत्ते जासकते है ताँ एक मुद्दे ते गल क्यों नहीं कर सकते उन पाकिसान दे सियासी दालते फॉज एक पेज उते हन अते दोवा मुलकां दे आगुआनू मजबूती नाल अग्ये बदना चाहिए है हम आगे बढ़ना चाहते हैं हम एक वो एक सिविलाइज विलेशन्शिप चाहते हमारा मसला एक किश्मीर का मुझे ये बताएं कि इनसान चांद पर पहुंच चुका है कौन सा मसला है जो इनसान हल नहीं कर सकता क्या हम एक मसला अपना हल नहीं कर सकते सिर्फ दो इरादे वाली लिडर्शिप चाहिएं बॉर्डर के एक दोनों तरफ जो इरादा कर लें कि हम मसला हल करेंगे मैं आपको यकीन दलाता हूं कि ये मसला हल हो जाएगा कोई ऐसी चीज़ नहीं जो हल नहीं हो सकती लेकिन एक इरादा चाहिए और एक बड़ा खौप चाहिए सोचें कि एक दफ़ा हमारी तजारत शुरू हो जाए हमारी रिलेशनशिप ठीक हो जाए आप अंदाज़ा लगाएं कि पोटेंशिल कितना है क्या हो सकता है दोनों मुल्कों को कितना फायदा हो सकता है मैं आप सबका फिर से शुकर गुजार हूँ और आपको फिर से वल्कम करता हूँ और खास तोर पे निव जोच सिदू आपको और मैं अच्छा आखर मैं एक चीज़ मैं जब मैंने जब देखा कि सिदू वापस गया पिछली बारी तीन मीने पहले जब याए थे तो इनकों पर बड़ी तनकीद हुई मुझे अभी तक नहीं समझाई कि तनकीद क्यों हुई एक इन्सान एक दोस्ती और प्यार का पिगाम लेके आया है वो कौन से चुर्म कर रहा है और वो अन मुझे मालक के बीच में वो दोस्ती की बात कर रहा है जो दोनों मुल्क न्यूकलर राम्ड है हमारे पस दोनों के पास एटमी हिथियार है तो जंग तो होई नहीं सकती दो मुल्क जिनके पास एटमी हिथियार हो वो तो पागल पान जन्ग का सोचना मैं ये उमीद रखता हूँ कि ये ना हो कि हमें सिदू की इंतजार करनी पड़े कि जब वो वजीर आजम बनेगा तब दोस्ती होगी पाकिस्तार और हिंदुस्तान की उर्म बनेख